10 सालों बाद फाइनली ONGC share के अंदर हमको एक बहुत बड़ा breakout देखने को मिल रहा है। तो क्या ये स्टॉक 2024 के अंदर या फिर आने वाले 6 से 7 महीनों के अंदर डबल हो सकता है या नहीं, इस वीडियो के अंदर इस पर हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, कंपनी काम क्या करती है, इसका बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी के फंडामेंटल करंटली कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, इसके अलावा इसका कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर इस स्टॉक के अंदर आप बाइंग करना चाहते हो तो खरीदने की बेस्ट प्राइस कौन सी हो सकती है, इसके आने वाले टाइम पर टारगेट्स क्या हो सकते हैं, इस वीडियो के अंदर कंप्लीट बात करेंगे। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। एंड दोस्तों, वीडियो के एंड में आप लोगों के लिए एक सरप्राइज है, तो मेक श्योर करें कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। सबसे पहले हम कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझ लेते हैं। ONGC India की largest crude oil and natural gas company है एंड डोमेस्टिक लेवल पे इसका जो प्रोडक्शन है 71% का है, जो कि इतना कंट्रीब्यूट ये कंपनी करती है। एंड कंपनी के मेजर काम की बात की जाए तो ऑयल एंड गैस का एक्सप्लोरेशन, प्रोडक्शन, इसके अलावा उसको रिफाइन करना, प्रोसेस करना, फिर उसके बाद ये दोनों चीज़ें होने के बाद उन चीज़ों को मार्केटिंग करना एंड उसके बाद उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना। बेसिकली ये कंपनी का मेजर काम है। एंड कंपनी के अगर रेवेन्यू की बात की जाए, कहाँ से ये प्रॉफिट जनरेट करती है, तो बेसिकली ऑयल एंड गैस के सेलिंग से कंपनी का रेवेन्यू जनरेट होता है, वहाँ से कंपनी पैसा कमाती है। इसके अलावा दोस्तों, बीच में गवर्नमेंट कभी कभी सब्सिडी वगैरह इनके लिए प्रोवाइड करती है, तो इसकी वजह से इनके प्रॉफिट में या रेवेन्यू में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। अब हम कंपनी के फंडामेंटल्स को समझ लेते हैं। सबसे पहले मार्केट कैप की बात की जाए तो 4 लाख करोड़ से ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। ROE देखेंगे तो 16% का ROE recently हमको देखने को मिल रहा है, काफ़ी अच्छा ठीक ठाक ROE है। ROCE भी काफ़ी अच्छा हमको 18% का देखने को मिल रहा है। ठीक है, अभी इसमें हम कुछ मेजर चीज़ों की बात की जाए, नीचे में अगर हम थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे एंड सबसे पहले हम देख लेंगे इसका लॉन्ग टर्म में जो अगर ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है, क्योंकि पिछले अभी मैंने बताया कि 10 सालों बाद इस स्टॉक के अंदर breakout देखने को मिल रहा है, जो कि हम चार्ट के ऊपर जाके बाद में समझेंगे। फिलहाल अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि 2013 के बाद से अगर कंपनी की सेल अगर देखी जाए तो क्या सेल में इंक्रीज हो रहा है नहीं हो रहा है, या कंपनी का माल बिक रहा है कि नहीं बिक रहा है, वो चीज़ हमको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो 2013 से अगर आप सेल नोटिस करोगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे कहीं ना कहीं सेल हमको बढ़ती हुई नजर आई। 2016 की सेल और 2017 की सेल देखोगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट डबल हो चुकी थी, यानी कहीं ना कहीं 2017 में काफ़ी अच्छी इस कंपनी ने ग्रोथ की और उसके बाद से अगर ग्रोथ देखोगे तो ये इनकी सेल कंटिन्यूसली बढ़ती जा रही है और आज के टाइम पे लगभग 6.5 लाख करोड़ के आसपास की सेल 2024 के अंदर अभी हमको देखने को मिली मार्च तक। ठीक है, अभी ये करंट ये सेल और इसकी चलती हुई नजर आ रही है। ठीक है, कहीं ना कहीं हम एक चीज़ समझे कि कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर या शेयर के अंदर इनकी कंपनी के अंदर सेल अच्छी हो रही है। सेल अच्छी हो रही है मतलब कंपनी का माल बिक रहा है, माल बिक रहा है, इसका मतलब सिंपल सी कंपनी कहीं ना कहीं जो है ग्रोथ कर रही है। ठीक है, अब हम बात करें नीचे में इसमें अगर इनके प्रॉफिट की बात करें, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि नेट प्रॉफिट की अगर बात की जाए तो उसको भी हम समझ लेते हैं। कहीं ना कहीं 2013 के बाद से अगर देखोगे तो कहीं ना कहीं इनका प्रॉफिट जो नेट प्रॉफिट है वो कहीं ना कहीं इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। लास्ट टाइम अगर देखोगे 2024 की जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर था 2023 वाला कंप्लीट जो हुआ, उसके अंदर अगर आप यहाँ पर चेक करोगे तो लगभग 57,000 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, जो कि इससे पहले जस्ट एक साल पहले 32,000 करोड़ से लगभग हमको डबल होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं 80-90% की यहाँ पर ग्रोथ हमको इनके नेट प्रॉफिट में भी देखने को मिली, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं स्टॉक करंटली अगर देखोगे पिछले एक साल से 1 से 1.5 साल से काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, काफ़ी अच्छी स्टॉक के अंदर तेजी भी हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। इसके अलावा रिसेंट की अगर मैं बात करूँ, कुछ क्वार्टरली रिजल्ट को अगर हम चेक किया जाए, इसके अलावा हम क्वार्टरली रिजल्ट देख लेते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट में देखा जाए रिसेंटली अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इनकी भी जो सेल चेक करोगे तो इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। लास्ट सेल देखोगे 1,66,000 करोड़ के आसपास की सेल थी एंड इस बार भी चेक करोगे 1,66,000 करोड़ के आसपास की सेल है। कहीं ना कहीं हायर लेवल पर जो है सेल होल्ड कर रही है, इंक्रीज होता हुआ, ग्रोथ होती हुई हमको नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ हमको अच्छी होती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये भी इंक्रीज होता हुआ नजर आया। रिसेंटली अगर देखोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा हमको स्टेबल या थोड़ा सा होल्ड करता हुआ प्रॉफिट यहाँ पर नजर आ रहा है पिछले 2-3 क्वार्टर से, ठीक है। इसके अलावा मैं बात करूँगा इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर चेक किया जाए, कहीं कहीं बड़ी पार्टी ने अपना माल निकाला है, बेचा है या फिर क्या हुआ इस स्टॉक के अंदर, वो चीज़ को भी हम समझ लेते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न को यहाँ पर चेक करें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे जो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है, इसको मैं हटा देता हूँ 1 सेकेंड, ओके। तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पर चेक करोगे जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है यहाँ पर हमें 60% के आसपास थी एंड उसके अलावा चेक करोगे तो थोड़ी सी कम हुई है 2024 के लास्ट क्वार्टर तक, तो 1-2% की यहाँ पर गिरावट हुई है। तो यहाँ पर अगर हम मेजरली देखें तो FIIs की पहले 8% के आसपास थी 2021 में, अभी भी लगभग 8.57% के आसपास है। कहीं ना कहीं इससे पहले कुछ क्वार्टर में थोड़ी सी ज़्यादा थी, बट ओवरऑल देखें तो इसी के आसपास इनकी होल्डिंग हमको दिख रही है। एंड DIs की बात करें 17% के आसपास था, अभी भी 18% के 18.5% के आसपास है, तो लगभग यहाँ पर एक सेम स्टेबल होल्डिंग हमको दिख रही है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट के, अगर आप चेक करोगे गवर्नमेंट की पहले कोई भी इसके अंदर होल्डिंग नहीं थी जब तक कि लास्ट क्वार्टर 2022 जून 2022 के अंदर जो क्वार्टरली रिजल्ट था तब तक कुछ भी नहीं था। उसके बाद सितंबर वाले में देखोगे तो यहाँ पर अचानक से 10% की यहाँ पर हमको इनकी होल्डिंग नजर आ रही है। कंटिन्यूसली ये होल्डिंग को होल्ड करते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को लगा स्टॉक के अंदर या शेयर के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए, उसकी वजह से इन्वेस्ट किया है। एंड कहीं ना कहीं ये जो माल पूरा लिया गया पब्लिक से माल लिया गया, यानी कि पब्लिक का माल गवर्नमेंट ने यहाँ पर खरीदा, इसकी वजह से अब पब्लिक का यहाँ पर करंट लेवल पर जो परसेंटेज है 3.50% के आसपास ही इनकी शेयर होल्डिंग है। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को भी लग रहा है स्टॉक के अंदर के इन्वेस्ट करना चाहिए। जब गवर्नमेंट पीछे हम बात करें तो बैलेंस शीट में हमको ये चीज़ें दिख रही है, डेटा ये दिख रहा है, बाकी इसके अलावा पीछे बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, बट कहीं ना कहीं एक इंटेंशन दिख रहा है कि अगर गवर्नमेंट अपना पैसा लगा रही है तो कहीं ना कहीं कुछ अच्छा हो सकता है कंपनी के अंदर। अब हम कर लेते हैं स्टॉक का कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस। देखो सबसे पहले हम बड़े टाइम फ्रेम पर समझ लेते हैं चीज़ें क्या चल रही है। अगर आप मंथली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो लास्ट 2014 के आसपास यहाँ पर मार्केट ने हाई लगाया था, ठीक है। उसके बाद से अगर देखोगे तो लगभग स्टॉक लंबे समय तक रहा है, 300 के आसपास प्राइस हमको देखने को मिली, स्टॉक लंबे समय तक डाउन ट्रेंड के अंदर देखने को मिला। रिसेंटली देखोगे 2021 के बाद से एक शानदार तेजी हमको देखने को मिली है। एंड फिर से वही अगर आप देखोगे बहुत ही लगभग 50 60 70 रुपये वाला ये स्टॉक लगभग आज के टाइम पे 350 या 300 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो अब करंटली देखें तो एक बहुत बड़ा breakout अभी 2014 के बाद से हमको इस लेवल पर breakout देखने को मिल रहा है। तो अगर हमने जैसा कि हमने बैलेंस शीट में अभी भी चेक किया एंड जैसा हमने फंडामेंटल्स चेक किया तो करंटली स्टॉक जो है ग्रोथ में हमको दिख रहा है। एंड उसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ पर चार्ट के ऊपर भी वो चीज़ हमको उसका इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। एंड जब से ये मार्केट में अगर आप चेक करोगे, जब से ये बॉटम बना है 2020 के बाद से अगर आप चेक करोगे तो नीचे में आपको वॉल्यूम एक्टिविटी देखने को मिलेगी। वॉल्यूम में काफ़ी ज़्यादा हैवी एक्टिविटी यहाँ पर देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं वॉल्यूम के साथ ये स्टॉक या ये शेयर ऊपर की तरफ जाता हुआ हमको नजर आ रहा है, ठीक है। अभी मैं बात करूँ यहाँ पर जैसे कि मंथली टाइम फ्रेम देख रहे हैं, अगर बड़े टाइम फ्रेम पर ये breakout होता हुआ हमको ऑलरेडी दिखाई दे चुका है। एंड कहीं ना कहीं जो लास्ट मंथ जो कैंडल थी काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल्स के साथ अच्छे वॉल्यूम के साथ इस कैंडल ने breakout लेके इसके ऊपर क्लोज किया है, जो कि breakout लेवल था 315 का लेवल, उसके ऊपर क्लोज किया है। और इस मंथ में देखोगे दोबारा इसको रीटेस्ट करके ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं टेक्निकली तौर पर काफ़ी अच्छा पैटर्न भी हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर देखो परफेक्ट कप पैटर्न हमको देखने को मिल रहा है। अगर इसका ये breakout होता है तो यहाँ तक काफ़ी अच्छी तेजी हमको स्टॉक के अंदर यहाँ से देखने को मिल सकती है, ठीक है। अभी मैं बात करूँ यहाँ से मेजर target क्या हो सकता है अकॉर्डिंग टू the pattern, तो लगभग इसका जो target हमको देखने को मिलता है वो है 600 के आसपास का हमारा ये target निकल के आता है, ठीक है। एंड इसके अलावा करंट प्राइस बात करें 300 से 350 की रेंज में चल रही है। करंटली इसने 300 पर सपोर्ट लिया, तो लगभग यहाँ से 100% का रिटर्न ये हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू the pattern. लगभग 100% के आसपास का ये target इस स्टॉक के अंदर हो सकता है। चलिए इसको हम थोड़े से छोटे टाइम फ्रेम पर भी देख लेते हैं, छोटे टाइम फ्रेम पर क्या चीज़ें हम प्लान कर सकते हैं। अगर इसके अलावा मैं बात करूँ स्टॉप लॉस की, अगर हम बात की जाए कि स्टॉक के अंदर अगर हमको एंट्री करना है और मान लीजिए ये breakout फेल हो जाता है, नीचे की तरफ आता है, तो हमारा मैक्सिमम स्टॉप लॉस क्या हो सकता है। तो इस स्टॉक के अंदर जो मैक्सिमम हमारा स्टॉप लॉस हो सकता है वो ये ग्रीन कैंडल, क्योंकि इसी कैंडल के अंदर breakout हुआ है। अगर स्टॉक के अंदर breakout को फेल होना है तो इस कैंडल का लो अगर ब्रेक करके निकलता है स्टॉक तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक का breakout फेल हो जाएगा। तो सिंपल अगर हम इसमें स्टॉक के अंदर प्लान कर रहे हैं तो इस लेवल का हमारा ये स्टॉप लॉस होना चाहिए, जो कि लगभग दिख रहा है 300 के आसपास, या फिर इसको छोटे टाइम फ्रेम पर अभी हम समझ लेते हैं, ठीक है।
यहाँ पर अगर मैं बात करूँ लेवल वाइज अगर चीज़ों को देखा जाए तो लगभग 270 के आसपास का ये हमारा स्टॉप लॉस या फिर ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी हम इसको छोटे टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं, करंट वीकली टाइम फ्रेम पर चीज़ों को चेक कर लेते हैं। एंड यहाँ पर अगर वीकली टाइम फ्रेम पर चीज़ों को देखेंगे तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें क्लियर हमको होती हुई नजर आ रही। जैसा कि हमने देखा बड़े टाइम फ्रेम पर breakout हुआ है, तो अब सिंपल है कि अगर फिर से इसका हाई ये ब्रेक करके निकल रहा है, इस रेड कैंडल का हाई ब्रेक करके निकलता है तो एक अच्छा मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है। इसके ऊपर ऑलरेडी मैं छोटे स्विंग ट्रेड के लिए ऑलरेडी स्टॉक पर वीडियो बना चुका हूँ डिटेल में पहले भी, आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो उसको भी दोबारा चेक कर सकते हो, ठीक है। तो मेजरली स्टॉप लॉस हम प्लान कर सकते हैं 260 270 की रेंज में एंड काफ़ी अच्छे लेवल पर करंट लेवल जो करंट इसकी प्राइस है काफ़ी अच्छी प्राइस हमको दिख रही है। मेजर target है हमारा 600 इसके अंदर हो सकता है, ठीक है। I hope कि क्लियर है किस तरीके से हमने इसका फंडामेंटल एनालिसिस किया, इसके अलावा टेक्निकल एनालिसिस किया, हम target क्या हो सकता है वो चीज़ें हमने चेक करी। एंड इसके अलावा दोस्तों कोई भी ये रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ आप लोगों के लिए मैं ये एनालिसिस शेयर कर रहा हूँ। आप लोग अगर ट्रेड करना चाहते हो तो आपकी मर्जी है, नहीं करना चाहते तो भी आपकी मर्जी है, ठीक है। एंड दोस्तों अगर आप लोग F&O trading सीखना चाहते हो, आप लोगों के लिए मैं फ्री में लाइव क्लासेस कंडक्ट कर रहा हूँ। इसके लिए डिटेल वीडियो आपको एंड में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो डिटेल में। वीडियो अगर आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। इसी टाइप के एनालिसिस वीडियो आपको समय पे मिलते रहेंगे। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।